बॉलीवुड के यंग डैशिंग हैंडसम एक्टर के नाम से अगर किसी को जाना जाता था तो सबसे पहले इस नाम से सिर्फ एक ही पर्सनालिटी की थी पहचान, जिनकी पर्सनालिटी, जिनका लुक, जिनका हैंडसम अंदाज, जिनकी एक्टिंग, जिनका लोगों से नजरें मिलाना, जिनका कातिलाना आंखों से लोगों को कायल कर देना, वेल वो कोई और नहीं बल्कि सिर्फ और सिर्फ देवानंद थे। बॉलीवुड के लेजेंड एक्टर रह चुके देवानंद, जिन्होंने बॉलीवुड में तमाम एक्टर्स को हैंडसम होने को लेकर इंस्पायर किया। देवानंद जिनकी एक झलक पाने के लिए करोड़ों करोड़ों उनकी दीवानी चाहने वाली उनकी फैंस बेकाबू हो जाती थी। वो देवानंद जिन्हें देखने के लिए लोग तरसते थे, वो देवानंद जिनके काले कोट पर भी कोट की तरह से बैन किया गया था, वो देवानंद जिन्हें नहीं थी इजाजत कि वो काले कोट में या काले कपड़ों में बाहर आए। सोचिए जरा उनकी खूबसूरती, सोचिए जरा उनकी खास अंदाज की बात, सोचिए कितने लाजवाब थे देवानंद। भाई कौन नहीं जानता कि देवानंद बॉलीवुड के एक ऐसे एक्टर रहे हैं जिन्होंने छोटी सी बेहद कम उम्र से ही बॉलीवुड में एक्टिंग के लेकर ही नहीं बल्कि अपने हैंडसम लुक को लेकर भी काफी तारीफें बटोरी थी। खैर, सिर पर टोपी और फॉर्मल ड्रेस में हमेशा लाजवाब नजर आने वाले बॉलीवुड के लेजेंड एक्टर देवानंद की जिंदगी से जुड़ी आज हम आपको खास बात बताएंगे और इसका खुलासा हुआ था काफी समय पहले। वेल, उस देवानंद की बात कर रहे हैं हम जिन्होंने बॉलीवुड की लेजेंडरी एक्ट्रेस waheeda rehman के पैरों को छुआ था। फिल्म गाइड आपको याद होगी जिसमें देवानंद और वहीदा साथ साथ नजर आए थे, उसी की कुछ खास झलक को पेश किया गया था। वेल, सोशल मीडिया पर उन्हें प्यार दिया जा रहा है तो वो झलक तो हम आपको दिखाएंगे जिसमें देवानंद waheeda rehman के पैरों को छूते नजर आए हैं। लेकिन लेकिन इसी के साथ हम आपको देना चाहेंगे ये भी जानकारी कि वहीदा और देवा जिन्होंने तमाम फिल्मों में साथ काम किया, जिन्होंने विजय आनंद की फिल्मों में काम किया, जिनकी बॉन्डिंग ऑन स्क्रीन जबरदस्त रही, उस देवानंद को लेकर अपने को स्टार को लेकर waheeda rehman का ये कहना था कि देवानंद साहब जो थे वो काफी ज्यादा चाइल्डिश थे, मतलब बचपना थी उनके अंदर, ये कहना था waheeda rehman का। वेल, दिखाते हैं आपको खास झलक waheeda rehman जो रिसेंटली दीपिका के रिसेप्शन में भी शामिल हुई थी। देखिए ये खास झलक जिसमें विजय आनंद की फिल्मों में को स्टार के साथ काम कर चुकी गाइड फिल्म की इस खास झलक को देखिए जिसमें देवा वहीदा के पैर छू के नजर आए थे।